किसी भी लड़की को सेक्स के लिए कैसे मनाएं? बहुत सारे सर्चेज हैं, बहुत सारे क्वेश्चंस हैं, बहुत सारे मेल्स हैं जिसमें यही बोला गया है कि यार मेरी गर्लफ्रेंड तो है लेकिन अब वो कैसे बात करूँ, कैसे मनाऊँ, वो मना कर देती है। जब हम इसे बहुत मॉरली सोचते हैं तो हमें लगता है कि यार ये क्या गंदी बात है और इसके बारे में क्यों बात करनी है। पर जब आप उस पोजीशन में खड़े हों, जब आपके पास कोई इंटीमेट पार्टनर हो और आपकी नीड हो और आप नहीं समझ पा रहे हो, तो ये क्वेश्चन डेफिनेटली अराउज होता है। हाय, मैं हूँ dr neha mehta. मैं पिछले काफ़ी सालों से प्रैक्टिस कर रही हूँ और आपके रिलेशनशिप में जाने वाली प्रॉब्लम्स को मैं सॉल्व करती हूँ। अब हम बात करेंगे कि कैसे अपने पार्टनर को बिल्कुल बताएं कि I need you and I want you to feel special. तो कैसे कन्वे करना है, वीडियो को पूरा अंत तक देखें, चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को ज़रूर भेजें क्योंकि आपको नहीं पता किसे इस वीडियो की ज़रूरत है। तो चलिए हम बात कर रहे थे कि कैसे इंटीमेसी को स्टार्ट करें। सबसे पहले ज़रूरी है एक अच्छा ट्रस्टवर्दी कम्युनिकेशन। बहुत बार हमारे कम्युनि क्योंकि हम लॉन्ग डिस्टेंस में होते हैं या हम रेगुलर नहीं मिल रहे होते हैं शादी से पहले, तो होता क्या है कि अम, आपकी कम्युनिकेशन बहुत ज़्यादा डिस्टॉर्टेड है। आपकी लड़ाई ऐसी बात पे हो रही है कि तुमने मेरा फ़ोन नहीं उठाया, ये नहीं किया, ऐसे नहीं किया। कहीं ना कहीं वो कन्वे में प्रॉब्लम है। जब आप साथ बैठें, एक दूसरे का हाथ पकड़ें, उन्हें कन्वे करें कि I want you and I don't want your body, I want you forever. कहीं ना कहीं वो जो आपका बॉन्ड है वो स्ट्रांग होना चाहिए। और मैं तो हमेशा बोलती हूँ कि कम्युनिकेशन इतनी स्ट्रांग हो कि उसे पता चले कि इंटीमेसी आपके लिए कितनी ज़रूरी है और इससे आपको कैसे स्पेशल फील हो सकता है या आपके पार्टनर को कैसे स्पेशल फील हो सकता है। उसे ये ना लगे कि ये ज़ोर ज़बरदस्ती हो गई या मुझे तो पता ही नहीं था और ये कैसे हो गया और मैं मना नहीं कर पाई, मेरे साथ गलत हो गया। ये फीलिंग आने से पहले धीरे धीरे जितना कम्युनिकेट किया जाएगा, जितना सेफ फील कराया जाएगा, उतना इंपॉर्टेंट है। दूसरा, हमेशा ट्रस्ट विन करने की कोशिश करो। उसे बताओ कि मैं ये जो कर रहा हूँ इससे सिर्फ मुझे कुछ नहीं मिलने वाला है, this is you, this is us, ये हम दोनों की बात है और हम दोनों को उससे बेनिफिट होने वाला है। तो अल्टीमेटली तुम्हारा मेरे साथ या मेरा तुम्हारे साथ रहना हम दोनों के लिए बेनिफिशियल है। आ, हमारी बॉडी की नीड्स हैं and this will be pleasure. तो कहीं ना कहीं आपका कम्युनिकेशन बहुत हेल्प करेगा और वो ट्रस्ट बिल्ड करेगा कि आप कुछ ऐसा नहीं करने वाले हो जो उनकी बॉडी एक्सेप्टेबल नहीं करती। तीसरा, कंसेंट लेना बहुत इंपॉर्टेंट है, चाहे वो मेल हो चाहे फीमेल हो चाहे किसी भी जेंडर में। अगर आप किसी की बॉडी को टच कर रहे हैं उसे कंसेंट ज़रूर ले लें कि डू यू लाइक इट. ज़रूरी नहीं है कि पहली बार में अगर आप इंटीमेट हो रहे हो तो आपको पेनिट्रेटिव करना ही करना है, अंदर जाना ही चाहिए और तभी सार्थक होता है, ऐसा कुछ नहीं है। Even if you are practicing intimacy कुछ ऊपर से या थोड़ा सा कुछ ऐसे, and slowly slowly you are moving towards physical sex या penetrative sex, it's okay. Starting of intimacy is important ताकि आपका पार्टनर धीरे धीरे कंसेंट के साथ उस चीज़ के लिए प्रिपेयर हो। साथ साथ आप चाहें तो थोड़े से फ्लर्टी जोक्स या फिर थोड़ा सा बॉडी सेंसेशंस, टचेस, मैसेजेस, इनके साथ भी स्टार्ट कर सकते हैं। बहुत सारे लड़के इतने एक्सट्रोवर्ट नहीं होते कि वो पहली बार में इन चीज़ों के बारे में बात करें।
या फिर बात करने की भी हिम्मत डेवलप कर पाए। तो ऐसे में आपके टेक्स्ट मैसेजेस, आपके जोक्स, आपके फॉरवर्डेड मैसेजेस बहुत हेल्प करते हैं। वो इनडायरेक्टली कन्वे कर पाते हैं कि आपकी बॉडी नीड्स क्या है या आप क्या चाह रहे हैं। And sometimes not facing and just typing helps. और धीरे धीरे फिर जब वो खुलने लगता है तो आपका एक करेज आ जाता है, जिससे आप अपनी इंटीमेसी को डेफिनेटली कर सकते हैं। मेन जो मैं चीज़ पे बात करूँगी वो है एक अच्छा कंसेंट कि ये करना पसंद है, आपको ओरल जाना है, आपको ऐसे करना है, मेरे ये ड्रीम्स हैं या मेरी ये फैंटेसी है, मैं ऐसे करना चाहता हूँ। जितना आप कम्युनिकेट करेंगे उतना वो आपके पार्टनर और आपके लिए ट्रस्टवर्दी रहेगा। बहुत सारे रिलेशनशिप में झूठे प्रॉमिसेस होते हैं कि हम तुम्हारे साथ रहेंगे इसलिए सेक्स करना ज़रूरी है। कई में कोई प्रॉमिसेस नहीं होते लेकिन कपल्स करते होते हैं एंड they like it. कुछ ऐसे रिलेशनशिप हैं जिनमें जब किया जाता है तो सिर्फ आउट ऑफ रिलेशनशिप, लेकिन धीरे धीरे वो डेफिनेटली मैरिज की तरफ और एक लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप की तरफ जाता है। इसलिए ये मत सोचें कि कोई भी मेरे साथ इंटीमेट हो रहा है वो बस अब बेनिफिट ले लेगा और वो मुझे छोड़ जाएगा। पॉजिटिव रह के अपने साथ अपनी लाइफ की नीड्स को समझ के धीरे धीरे चीज़ें अल्टीमेटली अच्छी और सॉर्टेड हो जाती हैं। आशा करती हूँ मेरी वीडियो आपके डाउट्स को क्लियर कर पाई है। चैनल पे नए हैं ज़रूर सब्सक्राइब करें और ऐसी वीडियोस के लिए कनेक्टेड रहें। आपकी क्या राय है इसे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें।